नमस्कार, मार्केट टाइम्स टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं सुरेश मनचंदा और आप इस समय पर लाइव देख रहे हैं मंदसौर की मंडी से। ये जो आप मंदसौर मंडी का ड्रोन विजुअल देख रहे हैं मार्केट टाइम्स टीवी चैनल के ऊपर, तो आप इसको देखिए, ऊपर से पूरा जो आपको सफ़ेद एरिया ये जो नज़र आ रहा है ये कंप्लीट लहसुन है। इससे आपको पता चल जाएगा कि इस समय पर मंदसौर की मंडी के अंदर अराइवल कितनी हैवी हो रही है। हालांकि मौसम के अंदर थोड़ा सा बदलाव आया है जिसकी वजह से अराइवल्स के ऊपर पे प्रेशर है। और इसी तरह का नज़ारा हमने नीमच मंडी का देखा, जहां पर गाड़ियां की गाड़ियां जो हैं वो मंडी के बाहर खड़ी नज़र आईं। और इस समय पर जो ये नज़ारा आप देख रहे हो मंदसौर मंडी का, तो पूरा ये जो सफ़ेद सफ़ेद आपको नज़ारा नज़र आ रहा है, ये नज़ारा कुछ और नहीं सिर्फ और सिर्फ लहसुन है। और इस समय पर यहाँ पे अराइवल्स जो हैं वो प्रतिदिन बीस-बीस हज़ार बैग की और बीस हज़ार से तीस हज़ार बैग की प्रतिदिन यहाँ पर अराइवल्स होने लगी हैं। एक अच्छी अराइवल मंदसौर की मंडी के अंदर देखने को मिल रही है और इसी तरह का नज़ारा मध्य प्रदेश की दूसरी मंडियों के अंदर भी दिखाई दे रहा है। इंदौर की अगर बात करें, इंदौर में भी यही नज़ारा है और वहीं अगर नीमच मंडी की बात करें, वहाँ पर भी ऐसा ही नज़ारा देखने को मिल रहा है। इस समय दिल्ली की आज़ादपुर मंडी के अंदर भी दाम फिसले हुए हैं। नीचे के अंदर में भाव तीन हज़ार रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच गए हैं देसी के। और अगर ऊटी क्वालिटी का अगर हम लहसुन की बात करें तो ऊटी क्वालिटी का लहसुन नीचे में चार हज़ार रुपये देखने को मिल रहा है। वहीं अच्छी क्वालिटी का अगर लहसुन की बात करें तो अच्छी क्वालिटी का जो लहसुन है ऊटी क्वालिटी का, वो तकरीबन ऊपर में तेरह हज़ार रुपये। और देसी लहसुन की अगर बात की जाए तो देसी लहसुन दस हज़ार रुपये के स्तर को तोड़ चुका है। अब किसानों के मन में एक भय ये भी है कि मौसम क्यों, चूँकि मंडी के अंदर में अभी जिन किसानों की बोली नहीं हुई है और लहसुन लेकर आए हैं, तो उस पर मॉइस्चर का इफ़ेक्ट, गीलेपन का इफ़ेक्ट और ये जो ऊपर बारिश बन रही है और जो मौसम बदला है उसका एक असर देखने को मिल रहा है, जिसके चलते हुए थोड़ा सा परेशानी किसानों को झेलनी पड़ रही है। और यही वजह रही जिसकी वजह से नीमच मंडी में आज तकरीबन पाँच एक हज़ार बोरी कम अराइवल देखने को मिली है। लेकिन मंदसौर की बात करें, यहाँ पर लगातार लगातार लहसुन का दबाव बना हुआ है। प्राइजेस पर अभी दबाव है, नई अराइवल्स लगातार बनी हुई हैं, नई अराइवल्स का लगातार प्रेशर बना हुआ है। कहीं मत जाइए, देखते रहिए मार्केट टाइम्स टीवी।